हेलो दोस्तों, मैं रंजन कुमार इस वीडियो में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो ये छोटा सा कंपोनेंट है, इसे diac कहते हैं। इस पे लिखा हुआ होता है db3, तो ये diac बोलते हैं इसको। आज मैं बताऊंगा diac का full form क्या होता है और ये काम कैसे करता है। diac शॉर्ट या ओपन हो जाए तो इसको चेक कैसे करते हैं, वो वीडियो आपने नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन में क्लिक करके देख सकते हैं। तो चलिए इसका full form जानते हैं क्या होता है। तो ये देखिए, ये diac का स्पेलिंग है diac यानी diac। diac शॉर्ट नेम है ये। diac का full form होता है, DI का मतलब होता है डायोड, A का मतलब होता है अल्टरनेटिंग और C का मतलब होता है करंट, यानी इसका full form होता है डायोड अल्टरनेटिंग करंट। अब देखिए, इसको अच्छी तरह से समझने के लिए मैं यहाँ तीन सिंबल बनाया हूँ। ये डायोड का सिंबल है, ये diac का सिंबल है और ये triac का सिंबल है। इसमें दो टर्मिनल होता है, इसमें एक ये एनोड होता है और ये साइड कैथोड होता है। इसमें निशान होता है एनोड कैथोड का, लेकिन ये diac में भी दो टर्मिनल होता है, एक ये टर्मिनल होता है, एक ये टर्मिनल होता है, लेकिन इसमें कोई निशान नहीं होता। इसको उल्टा सीधा जैसे मर्जी आप लगा सकते हैं। ये टर्मिनल ये वन कहते हैं और ये टर्मिनल ये टू कहते हैं। और ये triac का सिंबल है, इसमें तीन टर्मिनल होता है, एक होता है ये वन टर्मिनल, ये टू टर्मिनल और एक ये गेट होता है। तो ये diac जैसा ही होता है, लेकिन इसमें एक एक्स्ट्रा फंक्शन ये होता है कि इस डायोड में और diac में क्या होता है कि जो वोल्टेज यहाँ देंगे वही यहाँ आउट कर देता है। इसमें भी वही होता है, इसमें कोई कंट्रोल नहीं होता। लेकिन triac में क्या होता है कि जो वोल्टेज यहाँ देंगे उसको गेट पे सप्लाई देके और कंट्रोल करा सकते हैं यहाँ आउट के लिए। तो ये एक्स्ट्रा फंक्शन triac में होता है। डायोड में क्या होता है, डायोड कैसे काम करता है कि जैसे हमारे एसी करंट जो आता है घरों में, तो वो एसी करंट में माइनस प्लस माइनस प्लस ऐसे ऐसे बदलता रहता है। जैसे ये प्लस फिर ये माइनस, ऐसे करंट ये बदलता रहता है। तो एनोड पे ये क्या होता है कि ये एसी पे और डीसी पे दोनों पे काम करता है। तो ये यहाँ पे एनोड पे प्लस आए तो ये इधर प्लस पास कर देता है, लेकिन ये माइनस बदल के जब एनोड पे आता है तो ये रोक देता है, ये पास नहीं करता। तो इसी चीज़ को दूर करने के लिए ये diac बना। तो देखिए ये diac भी कैसे बना है, ये एक डायोड है इसको और ये दो डायोड मिला के बनाया गया है। तो इस डायोड में ये पहला एनोड है और ये इधर कैथोड है, और ये दूसरे डायोड का इधर कैथोड है और इधर एनोड है। तो ये क्या होगा कि जब यहाँ सप्लाई देंगे तो प्लस सप्लाई होगा, तो ये डायोड एनोड से कैथोड की तरफ पास कर देगा, और जब माइनस होगा तो ये डायोड कैथोड से एनोड के तरफ पास कर देगा। तो ये diac ऐसे काम करता है। तो इसमें कोई उल्टा सीधा नहीं होता, जैसे मर्जी लगा सकते हैं। तो ये दोनों तरह से ये काम करता है। और ये triac है, इसमें सेम वैसे ही वर्क करता है ये, लेकिन यहाँ गेट पे एक सप्लाई दे के इसको यहाँ इनपुट वोल्टेज को कंट्रोल करा सकते हैं। जैसे कि पंखे का रेगुलेटर हो गया, सी एफ एल हो गया, ये सर में सिर्फ ए सी वोल्टेज यूज़ होता है। तो ये diac जो होता है सिर्फ ए सी वोल्टेज पे ही काम करता है। तो इसको यहाँ पे इसके triac के गेट पे लगा देते हैं, तो ये कंट्रोल करने के लिए काम में आता है। तो ये कंट्रोल करता है। तो ये diac का काम है, ये triac को ऑपरेट करने के लिए जब गेट पे लगा देंगे तो यहाँ जो भी वोल्टेज आएगा, जैसे यहाँ पे गेट पे अगर ये डायोड लगाएं तो जब प्लस आएगा जब ही ये काम करेगा, जब माइनस बदलेगा तो ये काम करना बंद कर देगा। लेकिन diac का यूज इसीलिए किया जाता है कि ये किसी भी स्थिति में इसको ऑपरेट करना पड़ता है। तो ये किसी भी स्थिति में यहाँ माइनस वोल्टेज हो या प्लस हो, दोनों को यहाँ पास कर दे तो ये ऑपरेट हो जाता है। लेकिन ये diac क्या होता है कि ये 28 वोल्ट से ऊपर आएगा जब भी ये काम करना स्टार्ट करता है, 28 वोल्ट से कम होता है तो ये काम करना बंद कर देता है। तो यही diac का काम होता है कि वो किसी भी स्थिति में ये करंट को पास कर देता है। और डायोड का काम ये होता है कि इधर से प्लस एनोड पर दें तो कैथोड के तरफ प्लस पास करता है और कैथोड पे माइनस देंगे तब एनोड के तरफ माइनस पास करेगा। लेकिन diac क्या करता है, इधर आप प्लस या माइनस दें इधर पास कर देगा, इधर प्लस या माइनस दें तो इधर पास कर देगा। तो diac ऐसे ही काम करता है। और diac को triac को ऑपरेटिंग ऑपरेट करने के लिए भी यूज किया जाता है। तो diac का काम यही होता है। तो आशा करता हूँ आप लोग diac के बारे में समझ गए होंगे कि ये काम कैसे करता है। फिर भी कोई सवाल या सुझाव हो तो हमें कमेंट कर सकते हैं। तो मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।
वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.